अस्सलाम वालेकुम। जी I T की स्मार्ट क्लास में आपका स्वागत है। मैं हूं अखलाक अहमद। आज के इस अध्याय में आप लोग सीखेंगे MS EXCEL 2007 में HLOOKUP फार्मूले का प्रयोग। चलिए सबसे पहले हम MS EXCEL 2007 ओपन कर लें। हमने यहाँ MS EXCEL 2007 की एक्सेल सेपरेट शीट पे एक टेबल ओपन कर लिया है और यहाँ लिखा है HLOOKUP। HLOOKUP का मतलब होता है हॉरिजॉन्टली, एच फॉर हॉरिजॉन्टली और लुकअप का मतलब होता है टू सर्च, हॉरिजॉन्टली सर्च करना। HLOOKUP फार्मूले का प्रयोग बहुत बड़े डाटाबेस पे किया जाता है और HLOOKUP फार्मूले का प्रयोग करते समय कई प्रकार की सावधानियां भी रखती रखनी पड़ती है। जैसे यहाँ हमको ध्यान से ये देखना होता है कि ये जो कॉलम्स हैं एक एक, ये कॉलम कहीं हाइड तो नहीं हो गए हैं। जैसे देखिए ए बी सी, अगर ये कॉलम इस प्रकार से, ये देखिए हमने यहाँ पे इसको सटा दिया, अब देखिए ये इस प्रकार से बी हमको पता नहीं चल रहा है कि है कि नहीं। तो अगर इस तरीके से देखिए ए के बाद डायरेक्ट सी दिखा रहा है, ऐसी दिक्कतें आ गई हैं तो भी दिक्कत हो सकती है। तो इस तरह की दिक्कतों को आप सुधार लें। यही काम जो है यहाँ रो पे भी आप कर सकते हैं। अगर कोई रो हाइड है तो उस पर भी ये फार्मूला गलत निकलेगा। और लुकअप FORMULA में जो है हमें जैसे यहाँ पे देखिए हम लिखे हैं सीरियल नंबर, फिर यहाँ वर्कर नेम और यहाँ पे लिखे हैं हम पोस्ट नेम, फिर यहाँ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, यानी कुछ महीनों के नाम हमने यहाँ पे लिखा है। तो हमको ये देखना है कि वर्कर नेम में कुछ नाम लिखे हैं, पोस्ट नेम में उनका पोस्ट नेम लिखे हैं, और यहाँ जनवरी महीने में जैसे आकाश की कितनी सैलरी थी तो चार सौ छप्पन रुपये थी। फिर आकाश की सैलरी मार्च में कितनी थी दी गई थी तो यहाँ चार चार हज़ार आठ सौ पैंसठ रुपये दी गई थी। इस प्रकार अमन की मई में तो यहाँ पे देखिए आठ आठ सौ पैंसठ रुपये दी गई थी। इस तरीके से ये सभी लोगों का यहाँ पे रिकॉर्ड मेंटेनेंस है जनवरी से लेके जून तक का। अब हमको इसमें से देखना है किसी पार्टिकुलर का। तो देखिए जब हम लोग लुक एच लुक वी लुकअप बता रहे थे हम आप लोगों को, तो उसमें हम बताए होंगे आप लोगों को कि वी लुकअप फार्मूले में कॉलम इंडेक्स नंबर पूछता है, क्योंकि वी लुकअप FORMULA कॉलम पे वर्क करता है और ये HLOOKUP FORMULA रो पे काम करता है। तो यहाँ पे आपसे इसमें रो इंडेक्स नंबर पूछेगा, तो हमें रो इंडेक्स नंबर देना होगा। तो चलिए देखते हैं कैसे। और लुकअप FORMULA में हम लोग पर्सन का नाम चेंज करते थे तो उसकी सारी चीज़ें पोस्ट और उसकी आगे की जो भी कॉलम हमने डाला था वो सब चेंज हो रहा था। लेकिन यहाँ पे पर्सन का नाम नहीं चेंज करना है, हमको यहाँ पे कॉलम का नाम चेंज करना है, तब जो है वैल्यू चेंज होगा। तो उसके लिए चलिए हम यहाँ पे सबसे पहले कोई एक कॉलम लिख ले रहे हैं जिस कॉलम का हमको देखना है। जैसे मान लीजिए हमको पोस्ट नेम देखना है तो यहाँ लिखेंगे पोस्ट एन ए एन ए, हमने लिखा पोस्ट नेम। अब यहाँ उस लड़के का नाम लिखेंगे जिस लड़के का हमें पोस्ट नेम देखना है। जैसे मान लीजिए हमको आकाश का देखना है तो लिखेंगे यहाँ पे आकाश, हमने आकाश टाइप किया। और यहाँ पे हमको फार्मूला अप्लाई करना है तो फार्मूला हम अप्लाई करते हैं। चलिए देखिए किस प्रकार से। जैसे मान लीजिए कि हमको ये HLOOKUP FORMULA अप्लाई करना है तो हम लगाएंगे सबसे पहले इक्वल टू का मार्क और लिखेंगे HLOOKUP. देखिए यहाँ पे दिखा रहा है, हम सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ करा है लुकअप वैल्यू। लुकअप वैल्यू में हम इस पर्सन के नाम को ना सेलेक्ट करके अब हम पोस्ट नेम को ही सिलेक्ट करेंगे। तो हम यहाँ पोस्ट नेम लिखे हैं और यही देखना चाहते हैं, इसलिए हम पोस्ट नेम को यहीं से सिलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ कह रहा है कॉमा, अब हम यहाँ पे कॉमा लगाएंगे। फिर ये पूछ रहा है टेबल एरे, तो ये जो पोस्ट नेम है ये कहाँ होगा, उसका कोई जगह देना है। तो हम जानते हैं कि यहाँ से लेकर के इतनी दूर में ये पोस्ट नेम हो सकता है, तो इसलिए हम इतनी टेबल सेलेक्ट कर लिए। सीरियल नंबर को हमने छोड़ दिया है। तो इतनी चीज़ें हमने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ कह रहा है फिर कॉमा, हमने फिर से कॉमा लगाया और यहाँ पे कह रहा है रो इंडेक्स नंबर। हमने पहले बताया आपसे कि HLOOKUP में रो इंडेक्स नंबर पूछेगा। तो ये जो है आकाश का हम देख रहे हैं पोस्ट नेम, हम देखेंगे आकाश किस रो में है। ध्यान रहे रो इंडेक्स नंबर देते समय हम ऊपर से यही वाला रो देख लेते हैं, वन टू थ्री फोर जो ये ऊपर लिखा है हम यही देख लेते हैं। आकाश देखिए यहाँ पे है ना, यानी ये पांचवें रो में है। आकाश एक्सेल सेपरेट शीट के माध्यम के तहत ये पांचवें रो में है। अब यहाँ हम देख लेते हैं पाँच, ठीक, और हमने सेलेक्ट ये ग्रीन वाला सेलेक्टेड एरिया देखिए हमारा यहाँ चौथे से है, तो ये पांचवें में है। अब यहाँ हम यहाँ तक हमने सेलेक्ट किया है। अब इसके ऊपर हम देख ले कितना हम छोड़े हैं उतना घटा देंगे, तो एक दो और ये तीन, यानी तीन रो हमने छोड़ा है, तो पाँच में से माइनस तीन कर देंगे। अब हम यहाँ पे लिखेंगे पाँच और माइनस तीन करने के बाद फिर हम यहाँ पे कॉमा लगाएंगे। हमने कॉमा लगाया। अब यहाँ पे भी ये देखिए कह रहा है ट्रू और फॉल्स पूछ रहा है, तो ट्रू, ट्रू के लिए जीरो लिखते हैं। यहाँ पे हमको जीरो टाइप करना है। ट्रू तब करेंगे जब हमारा डाटा असेंडिंग ऑर्डर में होगा और ट्रू के लिए वन लिखते हैं। फॉल्स तब करेंगे जब हमारा डाटा डिसेंडिंग ऑर्डर में होगा और फॉल्स के लिए जीरो लिखते हैं। तो हमारा डाटा असेंडिंग में नहीं है, पता नहीं है कि नहीं, तो उसके लिए हम यहाँ पे जीरो टाइप कर देंगे। करने के बाद हम ब्रैकेट ये क्लोज करेंगे और इंटर प्रेस करेंगे। तो देखिए यहाँ पे आकाश का पोस्ट नेम टीचर निकल गया। यहाँ पे देखिए टीचर। अब हमको आकाश का फरवरी महीने में कितनी सैलरी थी वो जानना है तो इसी पोस्ट नेम वाले खाने में ही हमको जनवरी लिखना है। और ध्यान रहे, जनवरी हमने केवल जे ए एन लिखा है, पूरी स्पेलिंग नहीं लिखा है तो इसलिए यहाँ पे भी हमको जे ए एन ही टाइप करना होगा। अगर हम पूरी स्पेलिंग लिख देते हैं तो गलत हो जाएगा, तो इसलिए हम जे ए एन लिखेंगे और इंटर प्रेस करेंगे तो देखिए आकाश की जनवरी महीने में देखिए चार सौ छप्पन रुपये है, तो यहाँ पे भी चार सौ छप्पन दिखा रहा है। ऐसे ही हमको जून का देखना है तो यहाँ पे आकाश का J U N J U N बस तीन अक्षर टाइप करेंगे और इंटर प्रेस करेंगे तो अड़तालीस सौ पैंसठ रुपया देखिए यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी आपको अड़तालीस सौ पैंसठ रुपया दिखा रहा है। तो इस तरीके से यह रो इंडेक्स नंबर पूछेगा और कॉलम नंबर को चेंज करने पे ये वैल्यू चेंज होगी, न कि पर्सन का नाम चेंज करने से। तो दोस्तों आज के इस अध्याय में आप लोगों ने सीखा HLOOKUP फार्मूले का प्रयोग करना। अस्सलाम वालेकुम।